Potol korma आज हम घर पर बना के तैयार करेंगे, वो भी बिना टमाटर, बिना चार मगज़, बिना काजू से। और ये बहुत टेस्टी होता है गाइस, एकदम रेस्टोरेंट जैसा टेक्सचर और टेस्ट आपको ये घर पर ही दे देगा। तो वीडियो को बिना स्किप करे फुल देखिए ताकि आपको इसका सीक्रेट जो है आसानी से पता चल जाएगा। तो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ गुगली और आपका स्वागत है मेरी किचन में। चलिए शुरू करते हैं आज की इस रेसिपी। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने पहले यहाँ पे लिया हूँ एक कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने ऐड कर दूँगी दो चम्मच इतना तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे परवल और उसके साथ कटा हुआ आलू को। तो यहाँ पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच इतना सॉल्ट, मतलब स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी का पाउडर और उसके साथ अब हम इस सभी चीज़ों को अच्छी तरह से थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लेंगे। याद रखें कि इस टाइम पे गैस का फ्लेम जो है आपका स्लो रहे, अगर हाई रहेगा ना ये जल जाएगा नीचे से। तो अब हम इसको कवर करके छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए। कुछ टाइम के बाद यहाँ पे मैंने कवर हटा के आपको यहाँ पे दिखाया हूँ। देखिए ये जो परवल और उसके साथ आलू है ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसको प्लेट पे निकाल लूँगी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिया है दो प्याज और उसके साथ कुछ लहसुन, उसके साथ अदरक और दो मिर्च को। तो अब हम इस सभी चीज़ों को ग्राइंडिंग जार में ऐड कर देंगे और इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया हूँ एक चम्मच इतना तेल को और उसके बाद अब हम जो ग्राइंड करके रखे थे ना मिक्सचर को, इसमें ऐड कर देंगे पेस्ट को। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। यहाँ पे हमारा रेसिपी ख़त्म नहीं हुआ है, आगे से देखिए तो आपको पता लग जाएगा, स्किप मत कीजिए। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी को ऐड कर दी हूँ, जो पानी हमारा मसाला पानी जो बचा था ना उसी पानी। तो कवर करने के बाद इसको अब हम इसका ढक्कन जो है इसको हटाएँगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला में जो भी पानी था सब पानी गायब हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच इतना धनिया का पाउडर, एक चम्मच इतना गरम मसाला का पाउडर, एक चम्मच इतना भुना हुआ जीरा का पाउडर और उसके साथ अब हम इस सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी पानी और पानी को ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि हमारा मसाला जो है ना ये नीचे से ना जले। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हम फ्राई करके रखे थे ना परवल और आलू को, उसी को हम अच्छे तरीके से इस तरह से मिला लेंगे। ये थोड़ी सी मिक्स हो जाने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही को। आ, तो मैंने यहाँ पे बस तीन चम्मच इतना दही को इस तरह से क्रीमी टेक्सचर जैसा फेंट करके लिया हूँ, इसमें पानी नहीं ऐड किया। तो अब हम इस सभी दही को इसमें ऐड कर देंगे।
ऐड करने के बाद अब हम इस सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक कटोरी जितना मूंगफली को लिया हूँ और इसको बस पाँच मिनट के लिए मैंने पानी में इस तरह से भिगो करके रख दिया था। तो हम इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो अब हम पेस्ट जो है मूंगफली का उसमें ऐड कर देंगे पेस्ट को। इस तरह से आपको फाइन पेस्ट बनाना है। तो याद रखिए चार मगज़ इस काजू के बिना भी आप इसको बहुत टेस्टी, बहुत लाजवाब बना सकते हैं इस रेसिपी को। तो अब हम थोड़ी सी पानी को इसमें ऐड कर देंगे, जो कि मूंगफली में बचा हुआ था ना ग्राइंडिंग जार में, उसी में थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें आप ऐड कर दीजिए। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और उसके बाद ऊपर से थोड़ी सी ऐड कर देंगे जो है ना गरम मसाला का पाउडर, उसी को ऐड कर देंगे। और ऐड करने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला के इसको छोड़ देंगे कुछ टाइम के लिए। और कुछ टाइम के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो परवल और आलू का जो कुरमा है ये कितना मज़ेदार, कितना मसालेदार और टेक्सचर इसका देखिए आप, बहुत अमेजिंग है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चम्मच जितना चीनी। बिलीव मी गाइस, ये चीनी ऐड करने से ना इसका टेस्ट जो है मीठा नहीं होगा, इसका स्वाद जो है दुगुना बढ़ जाएगा। तो स्वाद अनुसार थोड़ी सी नमक मैंने डाल दिया क्योंकि मेरे को थोड़ा सा नमक कम लगा इसलिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बन के रेडी हो चुका है ना हमारा परवल और आलू की इस सब्जी। उम्मीद करती हूँ आज की इस रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आया तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इसको बनाइए, खाइए और आपके अनुभव मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।